और अगर इसका अध्ययन करते हैं तो आपको सीटेट वगैरह में भी फायदा होने वाला है, क्योंकि कॉन्सेप्ट है और यही सब कॉन्सेप्ट से क्वेश्चन आपके शिक्षा जगत के क्षेत्र में बनते रहते हैं। हंड्रेड में से करीब अस्सी परसेंट लोग डीएलएड का सिलेबस भी नहीं जानते होंगे कि सिलेबस क्या होगा, कैसे एग्जाम होगा, क्या करना पड़ेगा। उनका बस मन में ये रहता है कि एग्जाम। नमस्कार दोस्तों, Anand Study Online चैनल में आप लोग का फिर से एक बार स्वागत है। तो इस वीडियो में आपको डीएलएड से संबंधित एक महत्वपूर्ण सूचना हम देने वाले हैं, जो कि आप लोग के लिए बहुत ही ज्यादा जरूरी है, क्योंकि हमें पता है कि डीएलएड करने वाले जितने भी लोग होते हैं वो अच्छे से अपने कोर्स पे ध्यान नहीं दे पाते हैं। इस कारण से क्योंकि उनको पता होता है कि प्राइवेट कॉलेज अगर हमको मिलता है तो उतना पढ़ने का जरूरत नहीं, कॉलेज भी नहीं जाएंगे फिर भी काम चल जाएगा। सरकारी कॉलेज में जाते हैं तो वहां पे आप कम पैसों के लिए, मतलब वहां पे कम फीस लगता है, प्राइवेट कॉलेज में तो फीस ज्यादा लग जाता है। गवर्नमेंट कॉलेज में फीस कम के वजह से मैक्सिमम लोग यहाँ पे जाने का चाहत रखते हैं और कुछ ना कुछ पढ़ाई भी यहाँ पे आपको करना पड़ता होगा। और इस दोनों के बीच में आपको एक चीज कॉमन होता होगा कि किस बुक से हम पढ़ करके इस कोर्स को पूरा करेंगे। सबसे पहला डाउट जो कि आपके मन में बनता होगा कि ये जो डीएलएड का कोर्स होता है 2024 में आप कर रहे हैं या पहले किए होंगे या फर्स्ट ईयर में होंगे, तो जब भी आप कर रहे हैं, चाहे इस बार आप एग्जाम दिए होंगे, एंट्रेंस एग्जाम में अगर आप पास करेंगे, आप कॉलेज खोजेंगे, आपको मिलेगा, सरकारी मिलेगा या प्राइवेट मिलेगा, और पिछले साल जो किए होंगे उनको मिल चुका होगा, फर्स्ट ईयर भी कंप्लीट हो गया होगा, उन सबके लिए हम बताना चाहते हैं। तो आपके नजदीकी जो भी लोग ऐसे होंगे उनको जरूर ये वीडियो सजेस्ट करिएगा ताकि उनका कुछ ना कुछ लाभ हो जाए। देखिए, सबसे पहला डाउट जो आपके मन में बनता होगा कि हम डीएलएड में एडमिशन ले तो लेंगे, दो साल का कोर्स हम करेंगे, लेकिन उस दो साल के बीच में क्या क्या कराया जाएगा, कितना असाइनमेंट होता है, कितना वहां पे क्वेश्चन होता है, कितना एग्जाम लिया जाता है, किस तरह से कौन सा किताब हमको पढ़ना पड़ेगा ताकि हम डीएलएड में पास करेंगे। अब ऐसा तो है नहीं कि डीएलएड में आप एंट्रेंस एग्जाम दिए, आपका एडमिशन हो गया और आपको बस डिग्री दे दिया जाएगा। कुछ ना कुछ आपको बीच में करना पड़ता है। उसी में सबसे सहायक जो चीज आपके लिए होगा वो दो साल के कोर्स में, वो प्राइवेट कॉलेज हो चाहे सरकारी कॉलेज हो, वो आपका ये किताब होगा। अब ये किताब का करीब करीब तीन रूप हम आपको बता सकते हैं। सबसे पहला कि एक तो Question Bank हो जाएगा, ठीक है, Question Bank भी आप इसको बोल सकते हैं। दूसरा आप इसको Question Bank यानी कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, जो पूछे गए क्वेश्चन है वो सभी क्वेश्चन इसमें समाहित है। और दूसरा आप इसको गेस पेपर भी मान सकते हैं। मैक्सिमम लोग जब एग्जाम देने जाते हैं, डीएलएड का एंट्रेंस एग्जाम का हम बात नहीं कर रहे हैं, आप डीएलएड में जब एडमिशन ले लेंगे, मैक्सिमम लोग जब एडमिशन प्राइवेट कॉलेज या सरकारी कॉलेज उनको मिल जाएगा, उसके बाद जो आपका सत्र शुरू होगा और जो पहला ईयर का एग्जाम होगा आपका बोर्ड के द्वारा, उसमें जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे उसके लिए कहां से आप पढ़िएगा, कौन सा किताब से आप पढ़िएगा, क्या पूछेगा। और सबसे बड़ी बात कि अगर चोरी भी करने का मौका मिलता है, ठीक है चलिए चोरी भी होता है, तो चोरी कहां से करिएगा, चोरी करने के लिए भी तो कुछ चाहिए ना, कहां से करिएगा चोरी, नेट मोबाइल अगर नहीं ले जाने दिया तो ये चीज आपको सबसे ज्यादा सहायक होगा। ये बुक अगर हम आपको बताना चाहें तो ये बहुत ही बेहतरीन, जो कि आपको पहले अभी सजेस्ट इसलिए हम कर देते हैं ताकि आगे चल करके आपको दिक्कत ना आए, आपके मन में कंफ्यूजन ना बने, क्योंकि मैक्सिमम लोग हमसे ये पूछ रहे थे कि उस कोर्स में करना क्या होता है। कुछ नहीं करना होता है, कुछ ऐसा चीज आपके पास रहना चाहिए जैसे कि ये बुक, ताकि आप फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर के लिए अलग आता है। ये फर्स्ट ईयर का आप देख सकते हैं एग्जाम डॉट का, दो वर्षीय डीएलएड question bank है और विथ गाइड है, यानी कि अगर आप इसको पढ़ते हैं तो आपका कॉन्सेप्ट भी पूरा होता है कि क्वेश्चन कैसा और कहां से पूछा जाता है। लघु उत्तरीय प्रश्न, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न सब इसमें दिए गए हैं। और दूसरा, अगर चोरी भी एग्जाम में करना पड़े, अगर वहां पे किताब भी ले जाने का आपको मौका दिया जाए, और मैक्सिमम जगह बिहार में दिया ही जाता है, इसलिए आपको हम बता भी पा रहे हैं, तो आप इस एग्जाम का प्रयोग कर सकते हैं ले जाकर के डायरेक्ट टोटल जितना भी, जैसे कि अगर आप, अब आपको हम थोड़ा सा विस्तार से समझाते हैं। अभी तक आप समझ गए कि आप जब डीएलएड का कोर्स करेंगे तो उस बीच में आपका जो एग्जाम होगा फर्स्ट ईयर का, उसमें आपको ये बुक सहायक होगा। वहां पे क्वेश्चन आपको इससे बनाने होंगे और लिख सकते हैं, सभी क्वेश्चन का जवाब लिख सकते हैं और अच्छा नंबर आपका आ सकता है। ठीक है, चोरी चलेगा उसमें भी ये काम करेगा। अब थोड़ा सा डीपली हम लोग इस बुक के बारे में जानते हैं, जो कि आपको जानना जरूरी है, ताकि आप इस बुक के बारे में जानेंगे तभी अच्छे से इसको प्रयोग भी आप कर सकते हैं। ठीक है, सबसे पहला बात हो गया कि संकलित विषय इसमें कौन कौन सा है, तो देखिए विषय इसमें जो होता है लगभग बारह यहाँ पे है, F one, F two, F three, F four, जो कि आपके स्क्रीन पर भी लग के आ रहा होगा। आप देख सकते हैं एफ वन में समाज, शिक्षा और पाठ्यचर्चा की समझ। देखिए यहाँ पे एग्जाम जो आपका होता है कॉलेज में, आपका प्राइवेट कॉलेज में हो चाहे सरकारी कॉलेज में हो, वो एग्जाम सब क्वेश्चन यहीं से बनते हैं, मतलब क्वेश्चन लगभग सेम ही होते हैं, प्रीवियस ईयर को फॉलो करके ही क्वेश्चन को बनाया जाता है। तो आप लड़का है चाहे लड़की है, सबके पास ये उपाय होना चाहिए, ताकि मैक्सिमम जब वो ऐसा समय आ जाए तो आराम से हम एग्जाम को क्वालिफाई करें, बढ़िया से पढ़ें, इस बुक को पढ़े, कोई दिक्कत नहीं है। तो आप देख सकते हैं स्क्रीन पे एफ वन समाज शिक्षा और पाठ्य चर्चा की समझ, एफ टू में देखेंगे बचपन और बाल विकास, ये सब आपका कॉन्सेप्ट है जहां से क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे और वो सब क्वेश्चन इसमें समाहित किए गए हैं, जो कि आपको अभी बताते हैं। ठीक है, ध्यान से इस वीडियो को देखिए, इस बुक के बारे में समझ जाइएगा तो दिक्कत आपको डीएलएड के कोर्स में नहीं देखना पड़ेगा, जो कि अन्य लोग नहीं जानते। और ये बात आपको सबको नहीं बताएगा इसलिए क्योंकि सबको इतना जानकारी नहीं होता है, क्योंकि वो ये सोच के चलते हैं कि प्राइवेट कॉलेज गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा तो मेरा डिग्री तो कंफर्म है ही, लेकिन नहीं, डिग्री के बीच में बहुत सारा काम करना पड़ता है। कितना लोग इतना इतना किताब खरीद लेंगे, पढ़ेंगे एक भी दिन नहीं। एक किताब से अगर आपका फर्स्ट ईयर पूरा हो रहा है तो फिर क्या जरूरी है बीस किताब खरीदने का। ये भी चीज के लिए आपको शॉर्टकट तरीका अपनाना चाहिए। बचपन और बाल विकास एफ टू हो गया। एफ थ्री में देखेंगे प्रारंभिक बाल्यावस्था देखभाल एवं शिक्षा, और आप यहाँ पे देखेंगे करीब करीब कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन ज्यादा बनते हैं। अब यहाँ से क्या, प्रारंभिक बाल्यावस्था देखभाल एवं शिक्षा, आप डीएलएड कर रहे हैं तो डीएलएड कर रहे हैं तो वन टू फाइव के लिए आप शिक्षक बनेंगे, तो लगभग बच्चे लोग को पढ़ाएंगे, उससे संबंधित ही क्वेश्चन पूछा जाएगा। अगर आप एक बार खुद से भी इस किताब का अध्ययन कर लेंगे तो आपको बहुत सारा चीज समझ में आएगा। ये मैथ नहीं है, रीजनिंग नहीं है कि आपको सॉल्व करना पड़ेगा, ये कहानी है जो कि आप अगर पढ़ते हैं तो बच्चे को समझाने में और भी आसान होगा आपके लिए। ठीक है, तो जरूर इसको खुद से भी अध्ययन करिएगा, आपके लिए फायदेमंद होगा। और अगर इसका अध्ययन करते हैं तो आपको सीटेट वगैरह में भी फायदा होने वाला है, क्योंकि कॉन्सेप्ट है और यही सब कॉन्सेप्ट से क्वेश्चन आपके शिक्षा जगत के क्षेत्र में बनते रहते हैं, तो ये भी फायदा आपको हो जाएगा। चौथा आपका हो गया एफ फोर में देखिएगा विद्यालय संस्कृति परिवर्तन और शिक्षक विकास का हो गया।
एफ फाइव में भाषा की समझ तथा आरंभिक भाषा विकास कैसे कैसे होता है, क्या क्वेश्चन बनेगा उससे। एफ सिक्स हो गया शिक्षा में जेंडर एवं समावेशी परिक्षेप। अब ये हुआ क्या ना कि जैसे आपका पाँच छह दिन एग्जाम चलता है, फर्स्ट ईयर का जो एग्जाम चलेगा, जैसे आप एडमिशन ले लेंगे तो फर्स्ट ईयर का जो एग्जाम होगा आपका वो पाँच छह दिन चलेगा। वो पाँच छह दिन आपको यही सब सारे सब्जेक्ट से क्वेश्चन बनेंगे पेपर में, तीन तीन घंटा का आपका एग्जाम होगा, उसी तरह से क्वेश्चन बनेंगे। अब साथ एफ सेवन में देखिए गणित एवं शिक्षा शास्त्र है, कुछ गणित से भी क्वेश्चन रहेगा अच्छा अच्छा। हिंदी एवं शिक्षा शास्त्र है तो हिंदी से क्वेश्चन रहेगा, प्रोफिशिएंसी इन इंग्लिश है इंग्लिश से क्वेश्चन रहेगा, और जो सब इसमें दिया गया है प्रीवियस ईयर को मिक्स करके। मिक्स करने का मतलब ये होता है कि जो क्वेश्चन हमेशा से बिहार के डीएलएड एग्जाम में पूछे जा रहे हैं पारंपरिक तरीके से, वो सब क्वेश्चन आपको इसमें मिलेंगे और वही क्वेश्चन लगभग संभावना है कि वही क्वेश्चन फिर से देगा। लेकिन वो आपको कैसे पता है कि वो क्वेश्चन क्या है? वो किताब पढ़िएगा, किताब आपके पास एग्जाम के समय में रहेगा। ऐसे तो ये बोलना नहीं चाहिए कि एग्जाम के समय आपके आपके पास किताब रहना चाहिए, लेकिन ये बिहार का स्थिति है तो उस स्थिति में आपको भी आगे बढ़ना चाहिए। उसका लाभ उठाइए ना उठाइए, कम से कम मजबूरी में फेल ना हो जाइए, ठीक है। इस कारण से किताब अगर रखते हैं तो अच्छा है, पूरा क्वेश्चन को सॉल्व करिए, पढ़ भी लिए फिर भी करिए, नहीं पढ़े तो देख के करिए, ये चीज हो गया। एफ टेन में देखेंगे पर्यावरण अध्ययन एवं शिक्षण शास्त्र है, कला समावेशी शिक्षा है। एफ ट्वेल्व में शिक्षा में सूचना एवं संचार तकनीकी है। इस तरह से आपका किताब का शुरुआत होता है। आप किताब खरीदने का जहां तक बात आया तो इस किताब का लिंक हम कुछ दिन में मतलब आपको नीचे डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में दे देंगे ऑनलाइन, जब आपको जरूरत पड़ेगा तो। ऐसे किसी भी स्टोर में जहां पे भी आप हैं वहां आप जाइए बुक स्टॉल पे, मांगिए कि इस, इस, इसका बुक चाहिए हमको, ये एग्जाम डॉट का होगा दो वर्षीय डीएलएड के लिए। और इसमें आपका आपको बता दें, अगर हम पब्लिशर बता दें आपको, यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूटर बता दें तो यहाँ पे देख सकते हैं आर एस बी पब्लिकेशन के द्वारा निकाला जाता है, डिस्ट्रीब्यूटर भारतीय भवन है। तो आप ये देख करके भी, और किताब का फोटो आप ले लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, दिखा करके भी आप इसको मांग सकते हैं, ठीक है। अब आइए हम इसमें अगर आगे बढ़ते हैं क्या क्या है, ये देखिएगा विषय सूची यहाँ पे दिया गया है जो कि आपको स्क्रीन पे भी दिख रहा होगा। अब यहाँ पे साफ साफ यहाँ पे देखिए सबसे एफ वन में क्या है, समाज शिक्षा और पाठ्य चर्चा, पाठचर्या की समझ, ठीक है। यहाँ पे क्या कंटेंट में unit wise previous year question दिए गए हैं एक से चार में, यूनिट वाइज प्रीवियस क्वेश्चन का आंसर दिया गया है, उसका year wise previous question paper with answer hints दिए गए हैं। अगर हम शुरुआत करते हैं, आप अगर फर्स्ट पेज पे इसका जाते हैं, जैसे कि ये लघु उत्तरीय प्रश्न है जो कि आपके स्क्रीन पे भी आ रहा होगा, इसमें अगर आप देखते हैं तो क्वेश्चन कैसा पूछा जाता है आप यहाँ पे देख सकते हैं। बच्चे तथा बचपन से आप क्या समझते हैं, इसी टाइप का क्वेश्चन आपके डीएलएड के फर्स्ट ईयर में पूछा जाएगा। आपका जो एग्जाम होगा बोर्ड के द्वारा इसी टाइप का होगा। उदाहरण के माध्यम से इसे स्पष्ट कीजिए, ठीक है। तो ये कैसे पता चलेगा, आपके पास गाइड अगर है तो आप तुरंत ही इसका आंसर दे देंगे। यहाँ देख लीजिए इसका आंसर है, अगले ही थोड़ी देर खंड कर करके इकाई वन करके बच्चे बचपन और समाज, क्वेश्चन यहाँ पे है बच्चे तथा बचपन से आप क्या समझते हैं, उदाहरण के माध्यम से इसे स्पष्ट कीजिए। तो यह कहा, कहा जाता है कि घोड़े को जबरदस्ती मार पीट कर नदी पार तो कराया जा सकता है, परंतु पानी पीने के लिए विवश नहीं किया जा सकता। देखिए कॉन्सेप्ट भी पूरा होता है, कोई भी किताब अगर आप पढ़ते हैं तो कॉन्सेप्ट तो पूरा होता ही है। क्या कहा गया, बच्चे तथा बचपन से आप क्या समझते हैं, इसका एग्जाम्पल के साथ समझाना है। तो यहाँ लिखता है कि कहा जाता है कि घोड़े को जबरदस्ती मार पीट कर नदी पार तो कराया जा सकता है, परंतु पानी पीने के लिए विवश नहीं किया जा सकता है। उसी प्रकार से बच्चे तभी अच्छे से पढ़ पाएंगे और उनका विकास हो पाएगा, ताकि वो अपने मर्जी से, अपनी इच्छा के अनुसार जिसमें इंटरेस्ट है उसमें वो पढ़ते हैं। किसी कार्य साधना को करता है तो आनंद के साथ साथ फलदायी भी होता है। दुनिया के सभी शिक्षाविदों का मानना है कि यदि बच्चे को अनुकूल वातावरण प्रदान किया जाए तो उन पर अतिरिक्त दबाव न थोपा जाए, साथ ही समय समय पर उपयुक्त परामर्श व मार्गदर्शन किया जाए तो निश्चित रूप से सफलता उनके कदम चूमेगी। तो इस तरह कॉन्सेप्ट आपको एग्जाम में देना पड़ेगा, फर्स्ट ईयर में डिस्क्राइब करना पड़ेगा क्वेश्चन को, ये अच्छा रहेगा। तो इस टाइप से दिया गया है, आप इसको वहां पे किताब अगर आपके पास रहेगा तो पूरा वहां पे छाप दीजिएगा, लिख दीजिएगा, कोई दिक्कत ही नहीं है, पास भी कर जाइएगा। मैक्सिमम लोग यही करके पास करते हैं, इसलिए आपको हम बता रहे हैं, ठीक है। इसी प्रकार से टोटल जितना भी आपको बताया, इकाई वन करके इकाई टू करके, सबका आंसर के साथ कॉन्सेप्ट भी दिया गया है। जैसे कि आप देखेंगे शिक्षा में जेंडर एवं समावेशी परिप्रेक्ष्य में क्या क्या मतलब इसका संबंध है, तो पूरा इसका जितना क्वेश्चन बनने वाला है, लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न सब इसमें दिया गया, ठीक है। अच्छे से इसमें बता दिया गया है। इंग्लिश के साथ भी सभी सब्जेक्ट आपको मिल जाएगा, जितना भी आपको हम आगे बताए, एफ वन से लेकर के एफ ट्वेल्व तक सब चीज आपको इसमें मिल जाएगा। अब करना यह है कि इसको अपने पास में रखना है। पास में क्यों रखना जरूरत है कि आप जब भी डीएलएड का कोर्स कर रहे हैं टू ईयर का, तो फर्स्ट ईयर जब आपका पूरा होगा, जब एग्जाम आपका बोर्ड के द्वारा लिया जाएगा, तो आप आराम से इस बुक के सहारे उसको अच्छे नंबर के साथ आप पार, पास कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि सभी जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो लगभग इसी Question Bank, गेस पेपर कहिए, Question Bank कहिए, आप गाइड कहिए, कुछ भी कहिए, सब इसमें है। इससे आपको क्वेश्चन मिलते हुए नजर आएंगे और आप वहां पे बना पाएंगे क्वेश्चन। तो डीएलएड के लिए जरूरी है, जितने भी लोग कर रहे हैं वन टू फाइव शिक्षक अगर बनना चाहते हैं तो यहाँ से आप शुरुआत कर सकते हैं और डीएलएड का कोर्स करके अच्छा नंबर से आप वहां पे पास भी कर सकते हैं, ठीक है। और मैक्सिमम जानकारी चाहते हैं नीचे कमेंट बॉक्स में और आप कमेंट कर सकते हैं, बता देंगे आपको। ऐसे हम उम्मीद करते हैं कि आपको सब चीजें हम इसके बारे में समझा पाएंगे। जरूरी ये है कि आप भी एक झलक इस बुक को पढ़िए ताकि और भी नॉलेज आपके पास आए और समझ में आए कि आखिर आपका सिलेबस क्या है। आप मैक्सिमम लोग हंड्रेड में से करीब अस्सी परसेंट लोग डीएलएड का सिलेबस भी नहीं जानते होंगे कि सिलेबस क्या होगा, कैसे एग्जाम होगा, क्या करना पड़ेगा। उनका बस मन में ये रहता है कि एग्जाम दिए, entrance exam, private college maximum लोग को मिलना है, सरकारी कॉलेज बहुत कम लोग को मिलना है। प्राइवेट कॉलेज मिलेगा मतलब पैरवी उरवी करा देंगे, पैसा उतना देते ही हैं, एक डेढ़ लाख रुपया, क्लास तो जाना नहीं होगा, आराम से अंतिम में हमको डिग्री दे दिया जाएगा। लेकिन उस बीच में आपको एग्जाम भी कुछ कुछ देना पड़ता है, प्रेजेंटेशन बनाना पड़ता है, उसके लिए भी ये जरूरी है। और सरकारी कॉलेज में अगर आपका एडमिशन हो रहा है तब तो बहुत जरूरी है, आप इससे पढ़ करके भी जा सकते हैं या साथ में रख भी सकते हैं, ठीक है। ये चीज आपको हम समझाने का प्रयास किए। तो डीएलएड वालों पर थोड़ा ज्यादा मेरा फोकस आता है इस कारण से, क्योंकि बहुत सारे नए लोग हमसे जुड़े हैं डीएलएड के लिए जो अगले साल एग्जाम को देने वाले होंगे फर्स्ट ईयर का, और कुछ लोग ऐसे भी हैं जो कि इस साल भी देने वाले हैं, उनका सेशन लेट कर दिया गया है आपके चुनाव की वजह से। तो जिनका भी एग्जाम होगा, जुलाई में हो, अगस्त में हो, जब भी आपका एग्जाम लिया जाएगा फर्स्ट ईयर वाला डीएलएड में अगर आप हैं तो आप इस बुक का अभी भी प्रयोग कर सकते हैं, या अगर नहीं जानते हैं तो अपने दोस्तों में भी चर्चा कर सकते हैं किस तरह का बुक है, आप उसको देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, बहुत काम करेगा, कोर्स आपका पूरा करवाने में बहुत ज्यादा मदद करेगा, ठीक है। उम्मीद करते हैं जितना भी चीज अभी तक आपको हम इस बुक से संबंधित समझाए होंगे और डीएलएड एग्जाम से संबंधित आपको समझाने का प्रयास किए होंगे, जो कि आपका कुछ डाउट दूर किया होगा, तो इस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, सब्सक्राइब इसलिए ताकि नेक्स्ट कोई भी वीडियो आएगा सबसे पहले आपके पास पहुंच पाएगा और आप उसका लाभ भी उठा सकेंगे, ठीक है। मिलेंगे फिर आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। अपना ध्यान रखिए, तैयारी बेस्ट करते रहिए। Thank you, जय हिंद।